Hi everyone, welcome back to Healthy Hamesha. मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे ड्रिंक के बारे में बताने वाला हूं जो कि सिर्फ तीन चीज़ों की मदद से आप बना सकते हैं और सिर्फ पाँच मिनट के अंदर इसको आप तैयार कर सकते हैं। ये ड्रिंक जो आज मैं आपको बताऊंगा ये आपकी बॉडी के अंदर पुरानी से पुरानी कमजोरी को दूर करेगी, थकावट अगर आपको रहती है तो उसको दूर करेगी, अगर आपके अंदर खून की कमी है, एनर्जी की कमी है तो उस एनर्जी की कमी को भी इससे आप काफ़ी हद तक दूर कर सकते हैं। और इसकी वजह से अगर आपके अंदर दर्द रहता है बॉडी में, यानी खून की कमी होने की वजह से या कमज़ोरी से हड्डियों में दर्द रहता है, जोड़ों में दर्द रहता है, चला फिर आपसे ठीक से नहीं जाता है या आपका चलने फिरने से सांस फूल जाता है, तो इन सभी प्रॉब्लम्स को भी आप काफ़ी हद तक इस ड्रिंक की मदद से दूर कर सकते हैं। तो अगर आपको या आपके घर में किसी को भी इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम है तो इस ड्रिंक को आप आज से ही इस्तेमाल करना शुरू कर दीजिए and I am very much sure कि आपको कुछ ही दिनों में बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट्स मिलने शुरू हो जाएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस अमेजिंग ड्रिंक के बारे में पूरी डिटेल से। ये ड्रिंक जो आज हम बनाने वाले हैं दोस्तों, ये एक्चुअल में एक स्मूदी है, यानी एक तरह का शेक है जिसमें आपको तीन चीज़ें इस्तेमाल करनी होती हैं। पहली चीज़ इसमें आपको इस्तेमाल करनी होती है पालक, दूसरी चीज़ है केला और तीसरी चीज़ है Almond Milk. दोस्तों पालक की अगर हम बात करें तो पालक आयरन का एक बहुत ही रिच सोर्स होता है और आयरन के साथ साथ पालक के अंदर और भी बहुत सारे अच्छे अच्छे न्यूट्रिएंट्स होते हैं। आयरन हमारी बॉडी के अंदर नए खून को बनाता है, हमारे हीमोग्लोबिन को बढ़ाता है और आरबीसी की काउंट को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से ब्लड की जो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी होती है वो बढ़ जाती है। दूसरी चीज़ जो इसमें हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो है केला। दोस्तों केले के अंदर बहुत सारा कार्बोहाइड्रेट होता है, केले के अंदर बहुत सारे प्रोटीन होते हैं और केले के अंदर बहुत सारा फाइबर भी होता है। और ये सभी चीज़ें हमारी बॉडी के अंदर एनर्जी के लिए और ताकत के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। इसके अलावा केले के अंदर पोटेशियम काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। पोटेशियम एक ऐसी चीज़ है जो कि हमारी बॉडी के अंदर ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखता है, यानी अगर आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा रहता है तो उसको ये कम करने का काम करता है, या फिर अगर आपका बढ़ा नहीं भी रहता है तो आपके अंदर हाइपरटेंशन यानी ब्लड प्रेशर हाई होने का जो रिस्क है वो काफ़ी हद तक इससे कम हो जाता है। इसके अलावा पोटेशियम आपकी मसल फंक्शनिंग के लिए भी ज़रूरी होता है, यानी मसल्स की प्रॉपर फंक्शनिंग इससे होती है। लास्टली जो इसमें हम चीज़ इस्तेमाल कर रहे हैं वो है Almond Milk. Almond Milk की अगर हम बात करें तो ये एक बहुत ही न्यूट्रिशियस चीज़ है। इसके अंदर बहुत सारा प्रोटीन और बहुत सारे गुड फैट्स होते हैं और इसको इस्तेमाल करने से सारा दिन आपकी बॉडी के अंदर ताकत और एनर्जी जो है वो बनी रहती है। इन तीनों चीज़ों को आप एक साथ अगर इस स्मूदी की शक्ल में बना के इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपको बहुत सारा न्यूट्रिशन तो मिलता ही है, इसके अलावा आपकी बॉडी के अंदर ताकत बढ़ती है, आपकी बॉडी की स्ट्रेंथ बढ़ती है, आपकी मसल स्ट्रेंथ बढ़ती है, स्टेमिना बढ़ता है और बॉडी के अंदर खून की कमी कभी भी नहीं हो पाती है और इससे आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलता है।
बॉडी में कमजोरी, थकान और खून की कमी होने के वैसे तो बहुत सारे कारण हो सकते हैं, लेकिन सबसे कॉमन कारण की अगर हम बात करें तो वो होता है न्यूट्रिशनल इनसफिशिएंसी, यानी खाने पीने के अंदर न्यूट्रिएंट्स का कम हो जाना। अब आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो सोच रहे होंगे कि आपको तो किसी चीज़ की कमी है नहीं, आप सब कुछ अच्छा खाते भी हैं, लेकिन उसके बावजूद आपके अंदर इस तरह की प्रॉब्लम्स हैं, तो आखिर इसकी वजह क्या है? देखिए, न्यूट्रिशनल इनसफिशिएंसी के तीन पहलू हो सकते हैं। पहला पहलू होता है कि आप बहुत ज़्यादा जंक फूड खाते हैं, ऐसी चीज़ें खाते हैं जिनमें न्यूट्रिशन बहुत ज़्यादा कम है, तो जाहिर सी बात है उससे आपके अंदर ये न्यूट्रिशनल इनसफिशिएंसी हो ही जाएगी। दूसरा पहलू हो सकता है कि आप जिन चीज़ों को अच्छा समझ के खा रहे हैं, आप फल फ्रूट खा रहे हैं या दूसरी चीज़ें खा रहे हैं, उनके अंदर आप ये सोच रहे हैं कि इसमें बहुत सारा न्यूट्रिशन है, लेकिन वो चीज़ें इस तरीके से पैदा की गई हैं, इस तरीके से उगाई गई हैं कि उनके अंदर जो न्यूट्रिएंट हैं वो उतने हैं ही नहीं। वो बहुत तेज़ी के साथ, इंजेक्शन्स के साथ और पेस्टिसाइड्स के साथ पैदा की गई हैं, तो उनके अंदर वो न्यूट्रिशन आ ही नहीं पाता जितना आना चाहिए। उनको आप खाएंगे तो आपको न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा, तो ये भी एक वजह हो सकती है। और तीसरी वजह हो सकती है कि जो चीज़ें आप खा रहे हैं उनके अंदर न्यूट्रिशन भी है, वो अच्छी भी हैं, हेल्दी भी हैं, लेकिन आपकी बॉडी के अंदर जो डाइजेशन है वो इतना कमज़ोर हो चुका है कि वो उनको सही से पचा ही नहीं पाता है और वो चीज़ें आपके अंदर एब्जॉर्ब ही नहीं हो पाती हैं। दोस्तों, अगर आपके अंदर इस तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं तो आपको अपने खाने पीने में बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत होती है। जो आज मैं आपको ये ड्रिंक बता रहा हूँ, जो स्मूदी बता रहा हूँ, ये आपको इस तरह की चीज़ों में, इस तरह की प्रॉब्लम्स को ठीक करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। और अगर आप चाहें तो इसके साथ में आप कोई एक अच्छा मल्टीविटामिन सप्लीमेंट भी ऐड कर सकते हैं। चलिए अब वापस आते हैं अपनी स्मूदी की तरफ और जानते हैं इसको बनाने के तरीके के बारे में। तो इस स्मूदी को बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपको दो कटोरी पालक के पत्ते लेने हैं, इनको अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना है, धो लेना है। इसके साथ आपको लेना है एक मीडियम साइज़ का केला और एक कप आपको चाहिए Almond Milk. वैसे Almond Milk दोस्तों काफ़ी कॉस्टली होता है, तो अगर आप इसको अफोर्ड नहीं कर सकते हैं या फिर अगर आप इसको नहीं लेना चाहते हैं तो इसकी जगह आप नॉर्मल गाय का दूध या भैंस का दूध या फिर सोया मिल्क या फिर कोकोनट मिल्क भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको ये सभी चीज़ें लेनी है और एक ब्लेंडर के अंदर, एक जार के अंदर इनको आपको डाल देना है। यानी दूध आप मिला लीजिए, पत्ते आप डाल दीजिए पालक के, और जो केला आपने लिया है उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में करके आप इसके अंदर मिला लीजिए। इसके अंदर आप टेस्ट के लिए चाहें तो दो चम्मच शहद या फिर दो चम्मच मिश्री पिसी हुई मिला सकते हैं। इसके बाद इन तीनों चीज़ों को आप इस ब्लेंडर के अंदर डाल के अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लीजिए। इतनी देर तक आपको ब्लेंड करना है जब तक ये चीज़ें आपकी अच्छी तरीके से आपस में मिल ना जाएं और एक स्मूथ सा थिक शेक आपको ना मिल जाए। इस स्मूदी को आप एक ग्लास के अंदर निकालिए और ठंडा ठंडा आप इसको इस्तेमाल कीजिए, इससे आपको बहुत ही ज़बरदस्त फ़ायदे मिलेंगे। दोस्तों, ये स्मूदी जो आज मैंने आपको बताई है, इसको आप दिन में किसी भी टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको सुबह में ले सकते हैं, चाहें तो दोपहर में ले सकते हैं, चाहें तो वर्कआउट करने के बाद ले सकते हैं, या चाहें तो शाम के नंबर में भी इसको आप ले सकते हैं। रात को सोते समय इसको आप ना लीजिए क्योंकि थोड़ा सा हैवी है, तो हो सकता है सोते समय लेने से आपको डाइजेशन में कुछ प्रॉब्लम आ जाए।
ये पूरी तरह से सेफ है, सभी लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो उस केस में आपको शहद या फिर मिश्री इसमें नहीं मिलानी है, बिना उसके ही इसको आपको इस्तेमाल करना है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सभी के साथ शेयर भी कीजिए। आप चाहें तो मेरे साथ इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम आईडी इस समय आपकी स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा है। आप इंस्टाग्राम पे मुझे डायरेक्ट मैसेज करके भी अपना कोई सवाल चाहें तो पूछ सकते हैं, या फिर आप नीचे कमेंट सेक्शन में भी अपना सवाल मुझसे पूछ सकते हैं। चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.